हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे Indian Evidence Act में आर्टिकल सेवनटीन जो एडमिशन के अंतर्गत आता है। एडमिशन डिफाइन है आर्टिकल सेवनटीन में और आर्टिकल सेवनटीन देखेंगे हम। इसके बाद एक्चुअली में आर्टिकल सेवनटीन जो है एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी और प्लस एबव आर्टिकलों का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। तो पहले मैं आपको ए वन बाई वन बता दूंगा जिससे आपको ये क्लियर हो जाए कि आर्टिकल सेवनटीन है क्या। आर्टिकल सेवनटीन में तीन चीज़ें ध्यान देने लायक है। पहली बात कि जो एडमिशन होता है, जो स्वीकार करना होता है कह सकते हैं, वो ओरली हो, ठीक है, या तो ओरली हो या तो डॉक्यूमेंट्री हो या तो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो, पहला। दूसरा, जो फैक्ट, फैक्ट एंड इशू और रिलेवेंट फैक्ट को बताता हो, ठीक है, फैक्ट एंड इशू और रिलेवेंट फैक्ट बताता हो। और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, किस सरकमस्टेंस में किस पर्सन द्वारा बताया जाता हो, ठीक है, तो जो किस पर्सन द्वारा बताया जाता हो, ये पर्सन है ये, ठीक है, तो ये पर्सन डिफाइन है आर्टिकल एटीन सेवेंटी, हाँ एटीन नाइनटीन एंड ट्वेंटी में, ठीक है, पर्सन। और किस सरकमस्टेंस में डिफाइन होता है वो ट्वेंटी वन टू एबव है, आगे है, ठीक है। तो आर्टिकल सेवनटीन एक्चुअली में आर्टिकल एटीन नाइनटीन ट्वेंटी और प्लस एबव को वो डिफाइन करता है। इसमें मैं क्या होता है मैं फिर से रिकॉल करता हूँ। जो एडमिशन है वो ओरली फॉर्म में भी हो सकता है, डॉक्यूमेंट्री या इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो सकता है। प्लस जो एडमिशन है वो किसी फैक्ट एंड इशू और रिलेवेंट फैक्ट को बताता हो, प्लस वो एनी पर्सन द्वारा एडमिशन किया गया हो, वो पर्सन एनी पर्सन जो है डिफाइन आर्टिकल एटीन नाइनटीन ट्वेंटी में, वो मैं ब्रीफ करके विथ केस लॉ बताऊंगा। और किन सर्कमस्टेंसेस में उसको स्वीकार किया जाता है, तो ये पूरा है, ठीक है। सर्कमस्टेंस को हम पहले बाद में देखेंगे, पहले हम देखेंगे एटीन नाइनटीन ट्वेंटी मतलब एडमिशन जो है किन किन पर्सन द्वारा स्वीकार किया जाता है, ये पहले हम देखेंगे। इसके बाद किन परिस्थितियों में स्वीकार किया जाता है, किन सर्कमस्टेंसेस में, उसको हम लोग बाद में देखेंगे।